नमस्कार, दैनिक जाग्रति यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे कि आम के अनियमित फलन नियंत्रण में पॉलीथिन मल्चिंग का क्या महत्व है। जैसा कि सभी बागान बंधु जानते हैं, आम की बागवानी में अनियमित फलन एक प्रमुख समस्या है। आप इससे कैसे छुटकारा पा सकते हैं, इन सब की जानकारी हम आपको देंगे। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से विनम्र निवेदन है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बाद में दिखाई देने वाले घंटे के आइकॉन को दबाना मत भूलिए। इससे आपको समय समय पर कृषि, पशुपालन और बागवानी से जुड़े महत्वपूर्ण वीडियो उपलब्ध होते रहेंगे, जिसमें आप अपनी समस्याओं का समाधान खोज सकते हैं और अन्य नई नई तकनीकियों की जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। और यदि वीडियो में उपलब्ध जानकारी आपको अच्छी लगे तो हमारा ये वीडियो अधिक से अधिक आम के बागान भाइयों तक पहुंचाने के लिए हमारा वीडियो लाइक और शेयर करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ये आप सभी से निवेदन है। और यदि आप हमारी Website के साथ जुड़ना चाहते हैं, नई नई जानकारियाँ प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप अपना ईमेल पता यहाँ पे डाल के और जैसे ही गो पे क्लिक करेंगे तो आप हमारे साथ जुड़ चुके होंगे और आपको नई नई जानकारियाँ अपने ईमेल के माध्यम से प्राप्त होती रहेंगी। और बागान भाइयों से निवेदन है, एक बार आप इस चित्र को अवश्य देख लें, इसमें आपके लिए बहुत कुछ जानकारियाँ उपलब्ध हैं। तो आइए जानते हैं आम के अनियमित फलन नियंत्रण में पॉलीथिन मल्चिंग का महत्व। आम के अनियमित फलन को नियंत्रण करना आवश्यक है, क्योंकि आम की बागवानी उष्ण एवं उपोष्ण दोनों ही प्रकार की जलवायु में सफलतापूर्वक की जा सकती है, यानी इसका भविष्य बहुत ही अच्छा है। इसकी बागवानी समुद्र सतह से लेकर 1200 मीटर तक की ऊंचाई वाले हिमालय क्षेत्र में भी की जाती है, किंतु व्यावसायिक दृष्टि से इसकी बागवानी 600 मीटर की ऊंचाई तक ही की जा सकती है, जिससे कि अच्छा उत्पादन प्राप्त किया जा सके। आम की किस्में देश के विभिन्न प्रकार की जलवायु में सफलतापूर्वक पैदा की जा सकती हैं, जिनमें मुख्य किस्में हैं दशहरी, चौसा, लंगड़ा, बॉम्बे ग्रीन, अल्फोंस तथा संकर किस्मों में मल्लिका और आम्रपाली सबसे प्रमुख हैं, जो कि काफ़ी प्रचलित किस्में हैं। प्रति इकाई अधिक उत्पादकता के लिए यह आवश्यक है कि आम में नियमित फलन हो। यह तभी संभव है जब फलों की तुड़ाई के बाद प्रत्येक वर्ष नए प्ररोह उत्पन्न होते रहें और इन प्ररोहों में पुष्पन यानी बोर हो। यह प्रक्रिया सामान्यतः नहीं पाई जाती है। आम के अनियमित या एकांतर फलन वाली किस्मों में नई शाखाएँ फल तोड़ने के बाद कई माह पश्चात निकलती हैं, जिसे वे पुष्पन के लिए परिपक्व नहीं हो पाती हैं। देखा गया है कि आम के पेड़ों में वनस्पतिक वृद्धि एवं पुष्पन फलन साथ साथ नहीं होता है।
ऐसा भी पाया गया है, जब पेड़ एक वर्ष अधिक फल देता है तो उसमें पोषक तत्व की कमी आ जाती है, जिस कारण नई शाखाएँ नहीं निकल पाती हैं। फल तोड़ने के तुरंत बाद और देर से शाखाएँ निकलने पर यह पुष्पन के लिए परिपक्व नहीं हो पाती हैं। अतः प्रौहों की आयु तथा वृद्धि पोषक तत्वों की कमी, वातावरण एवं वृद्धि नियामकों का असंतुलन आम के अनियमित और एकांतर फलन का के मुख्य कारण है। प्रौहों की आयु एवं आकार, प्रौहों की आयु और आकार आम में पुष्पन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। आम की अनियमित फलन वाली किस्में जैसे दशहरी, चौसा, लंगड़ा, अल्फांसो आदि में पुष्पन के लिए एक निश्चित दैहिक परिपक्वता की आवश्यकता होती है। जब तक प्रौह पूर्णतः परिपक्व नहीं हो जाते, तब तक उनमें पुष्पन नहीं होता है। यही कारण है कि फलों की तुड़वाई के पश्चात इन किस्मों में जो प्रौह उत्पन्न होते हैं, वे दूसरे वर्ष ही पुष्पन के लिए परिपक्व हो पाते हैं। इस प्रकार वृक्ष हर वर्ष फल देने में असमर्थ हो जाते हैं। और यदि आप आम की वैज्ञानिक तकनीकी से बागवानी की जानकारी चाहते हैं, पूरे विवरण के साथ, पूरी जानकारी के साथ, तो हमारी Website पे आके यहाँ से क्लिक करके उसके बारे में आप जानकारी जुटा सकते हैं। और आप हमारे यूट्यूब चैनल दैनिक जागृति पर हमारा वीडियो भी सुन सकते हैं। सबसे पहले बात आती है अनियमित फलन में पोषक तत्व की कमी या फिर असंतुलन। जब पेड़ एक वर्ष अधिक फल दे देता है तो उसमें पोषक तत्व की कमी आ जाती है, जिसे कार्बन नाइट्रोजन का असंतुलन मुख्य है। इसके कारण पेड़ नई कोपलें उगाने में सक्षम नहीं रहता है, जिसके फलस्वरूप दूसरे वर्ष फल कम आता है या आता ही नहीं है। वृद्धि नियामकों का असंतुलन या फिर कमी, आम की एकांतर किस्मों में अनियमित फलन का मुख्य कारण वृद्धि नियामक या फिर हार्मोन होता है। इसमें जेब्रिलियंस मुख्य है। इसके फलस्वरूप फलदार वृक्ष पुष्पन में असमर्थ हो जाते हैं तथा आम के फलदार वृक्ष भी अफलन की अवस्था में आ जाते हैं। उसके बाद है वातावरण। वातावरण आम के अनियमित फलन का मूल कारण नहीं है, फिर भी प्रतिकूल वातावरण जैसे अधिक वर्षा, ऊंच आर्द्रता, कम तापमान, पुष्पन के समय काफी दिन कुरा है रहना और फलन वर्ष को सीधे अफलन वर्ष में बदल देता है या अप्रत्यक्ष रूप से रोग और कीट के प्रकोप को प्रोत्साहित करता है। लगातार प्रतिकूल वातावरण रहने से पौधों के लिंग तथा वांशिक बदलाव भी पाया गया है, जिसका पुष्पन फलन पर विपरीत प्रभाव पड़ता है।
प्रबंधन, यदि समय से आए हुए बोर के अलावा भी बोर आते हैं तो उनको तोड़ देना चाहिए। इससे फलन वर्ष में पेड़ पर पोषक तत्व की कमी का असर कम होगा। फल अफलन वर्ष में भी आता है। यदि वृक्ष में फल एक सीमा से अधिक लगता है तो वृक्ष के चारों दिशाओं में कुछ कुछ फलों को बोर के बराबर की अवस्था में तोड़ने से पेड़ों के पोषक तत्व एवं वृद्धि में सामंजस्य बना रहेगा तथा फलन वर्ष में भी आम के अनियमित किस्मों में फलन आने की संभावना बढ़ जाती है। पैक्लोब्यूट्राजाल का प्रयोग किस्म के अनुसार वृक्षों की बढ़त में विभिन्न पाई जाती है, यानी अलग अलग किस्मों के वृक्षों की बढ़त अलग अलग है तथा इसी कारण कम बढ़त वाले दशहरी और बॉम्बे ग्रीन में तीसरे चौथे वर्ष से फलत प्रारंभ हो जाती है, जबकि लंगड़ा, दो, चौसा, अल्फांसो इत्यादि में तेज बढ़त होने के कारण वृक्ष प्रथम आठ से दस वर्ष तक नहीं फलता है, परंतु ये सभी किस्में एकांतर वर्षों में फलती हैं। अतः नियमित फलन के लिए वृक्ष की वृद्धि को नियमित करने की आवश्यकता है। पैक्लोब्यूट्राजाल यानी क्लाटर प्रतिवर्ष फलन एवं वृद्धि के नियंत्रण के लिए उपयोगी पाया गया है। ये अनुसंधान संस्थाओं की तकनीकी है। यह एक अतः प्रभावी वनस्पतिक पादप वृद्धि नियामक है, जो जिबरेलिन संश्लेषण को कम कर पुष्पन में सहायक होता है। पैक्लोब्यूट्राजाल एवं पॉलीथीन मल्चिंग का प्रयोग टार के उपयोग करने से पहले बाग में कुछ अंत सस्य क्रियाएँ करना आवश्यक हैं, जो इस प्रकार हैं। नंबर एक, आम के फलों की तुड़ाई पश्चात आवश्यक रोगग्रस्त सूखी शाखाओं और यदि संभव हो तो पिछले वर्ष के फल लगी शाखाओं को 50 प्रतिशत तक काट कर निकाल देना चाहिए। एवं कटे हुए स्थानों पर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का लेप लगाना चाहिए। नंबर दो, उर्वरकों की संतुलित मात्रा का प्रयोग जुलाई में कल्टार को देने के एक माह पूर्व करना चाहिए। चूँकि कल्टार प्रयोग से प्रतिवृक्ष उत्पादकता में वृद्धि होती है, अतः इस अतिरिक्त वृद्धि एवं पौधे के स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए उर्वरकों की संतुलित मात्रा में 25 से 50 प्रतिशत तक वृद्धि आवश्यक है। कार्बनिक उर्वरक का देना अनिवार्य है। कार्बनिक उर्वरक की बात करें तो बागवान भाइयों के लिए यह एक, यह जैविक खाद की बात है। नंबर तीन, कल्टार के उपयोग के बाद पौधों के जड़ के चारों ओर भूमि को पैराबैंगनी प्रतिरोधी काली पॉलीथीन मल्चिंग से ढकना चाहिए। नंबर चार, प्रतिवृक्ष कल्टार की मात्रा साधारणतः प्रति मीटर छाया क्षेत्र में 3.2 मिलीलीटर की दर से प्रयोग किया जाता है। यह दर प्रति वृक्ष 32 मिलीमीटर से मिलीलीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी 3.2 मिलीलीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। यदि भूमि में बालू की मात्रा अधिक है तो कल्टार की संतुलित मात्रा में 50 प्रतिशत तक की कमी करना आवश्यक है। दशहरी आम में ऊपर वर्णित कल्टार की मात्रा को दूसरे वर्ष प्रति वृक्ष आधा कर देने से भी प्रभावी लाभ मिलता है, क्योंकि मिट्टी में मिलाया गया कल्टार का अवशेष दो वर्ष से भी ज़्यादा दिन तक देखा गया है। नंबर पाँच, आम के वृक्ष में कल्टार का अवशोषण काली पॉलीथीन मल्चिंग से ज़्यादा पाया गया है और कल्टार की संतुलित मात्रा ही प्रतिवर्ष पुष्पन तथा फलन के लिए अनिवार्य पाई गई है। नंबर छह, पॉलीथिन मल्चिंग कल्टार के प्रयोग में आम की गुणवत्ता को बढ़ाने में सहायक होती है। नंबर सात, कल्टार से प्रति वोर आम के फल की संख्या बढ़ जाती है, जिससे फलों को ज़्यादा गिरने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। परंतु काला, काली पॉलीथिन मल्चिंग के प्रयोग से फलों के गिरने में काफ़ी कमी पाई गई है, इसलिए कल्टार के साथ पॉलीथिन मल्चिंग के उपयोग से प्रति इकाई उत्पादन के साथ गुणवत्ता की वृद्धि भी पाई गई है। नंबर आठ, कल्टार की संतुलित मात्रा को 10 से 15 लीटर पानी में मिलाकर तने के एक से डेढ़ मीटर की दूरी पर जहाँ पोषक जड़ें स्थित हों 15 से 25 सेंटीमीटर गहरी नालियाँ बनाकर पेड़ की गोलाई में गोल समान मात्रा में डालकर काले रंग की पॉलीथिन फिल्म 400 गेज से ढक देना चाहिए, क्योंकि पॉलीथिन मल्चिंग पैदावार बढ़ाने, नमी बचाने और खरपतवार को उगने से रोकने का सबसे आसान तरीका है। नंबर दो, यदि वृक्ष की आयु 25 वर्ष से अधिक हो तो कल्टार की संतुलित मात्रा पानी में घोल कर दो भागों में बांटकर एक भाग उर्वरक नाली के पास बनी हुई नालियों में तथा शेष भाग छाया क्षेत्र में 25 से 30 सेंटीमीटर अंदर की तरफ़ गोलाई में नाली बनाकर प्रयोग करना चाहिए। इससे कल्टार की अधिक से अधिक मात्रा का अवशोषण होता है। नंबर दस, यदि आम का बाग पथरीले या ढलान वाले क्षेत्रों में हो तो नालियों की जगह पर 15 से 20 गड्ढे बनाने चाहिए एवं कल्टार का घोल एक समान ढंग से इन गड्ढों में डालकर मिट्टी से ढक देना चाहिए। प्रयोग का समय जलवायु तथा आम की किस्म पर निर्भर है। सामान्यतः बोर निकलने के 100 से 120 दिन पूर्व उत्तर भारत में सितंबर माह में कल्टार का प्रयोग अधिक उपयुक्त पाया गया है। कल्टार का ऊपरी छिड़काव सितंबर माह के बाद अधिक प्रभावी होता है। जिन बागों में ज़्यादा नमी रहती है, वहाँ भी कल्टार के पर्णीय छिड़काव की संतुति की जाती है। नंबर 11 कल्टार प्रयोग करने के बाद कम से कम 25 से 30 दिन तक पेड़ के चारों तरफ़ की भूमि में पर्याप्त नमी रखना चाहिए, जिससे कल्टार की अधिक से अधिक मात्रा का अवशोषण हो सके। यदि आवश्यकता हो तो बाग की हल्की सिंचाई भी की जा सकती है, परंतु पॉलीथीन मल्चिंग के प्रयोग से अलग से नमी बनाए रखने में कुछ करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो इस प्रकार बागान बंधु आम के अनियमित फलन से कुछ हद तक छुटकारा पा सकते हैं और इससे उनका उत्पादन बढ़ेगा, क्योंकि इस विधि से आपके जो आम हैं उनकी गुणवत्ता भी बनी रहेगी और उनका आकर्षण भी बना रहेगा। यदि जानकारी आपको अच्छी लगे तो हमारी यह जानकारी अधिक से अधिक किसान या फिर बागान भाइयों तक पहुंचाने के लिए हमारा वीडियो लाइक और शेयर करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और यदि आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बाद में दिखाई देने वाले घंटे के आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिए। और एक आप सभी से निवेदन है, जब भी आप हमारा कोई वीडियो सुने तो कृपा करके उसके, उसको पूरे को सुनिए, उसमें आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ उपलब्ध होती हैं। ऐसा कभी मत कीजिए कि आप पहले का सुन लें और बाद का छोड़ दें। और यदि आप हमारे साथ अन्य माध्यम से जुड़ना चाहते हैं तो Facebook को लाइक करके जुड़ सकते हैं, Twitter और Googleplus अकाउंट को फॉलो करके भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ हम उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।